Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो आज है हमारी मैक्रो की वन शॉट लेक्चर सीरीज का Day 2 और आज हम लोग करेंगे हमारा chapter number 2, some basic concepts of macroeconomics. देखो इस चैप्टर में हम लोग सारी बेसिक चीजें डिस्कस करेंगे, टाइप्स ऑफ गुड्स के बारे में डिस्कस करेंगे, स्टॉक एंड फ्लोज के बारे में पढ़ेंगे, real flows, money flows, circular flow of income, तो सारी बेसिक चीजें डिस्कस करेंगे और ये चैप्टर आपका बेस तैयार करेगा इस पूरी बुक के लिए। तो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझना शुरू करते हैं। देखो चैप्टर की शुरुआत ही किससे होती है, क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स। सबसे पहले हम लोग अलग-अलग टाइप्स के गुड्स के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो basically there are two types of goods, एक होते हैं फाइनल गुड्स और दूसरे होते हैं इंटरमीडिएट गुड्स। देखो फाइनल गुड्स कौन से गुड्स है, नाम से ही समझ में आ रहा है, फाइनल गुड्स यानी कि पूरी तरह से बनकर रेडी हैं, इन पर पूरी तरह से प्रोडक्शन हो चुका है और कोई प्रोडक्शन होना नहीं रहता और कोई वैल्यू ऐड होनी नहीं रहती, बस फाइनल यूजर आए और इन गुड्स को खरीद ले। इस तरह के गुड्स को हम लोग क्या बोल देते हैं, final goods. For example sofa set पूरी तरह से बनकर तैयार है और कोई प्रोडक्शन होना नहीं रहता, बस कस्टमर आए और सोफा सेट को खरीद ले, ये क्या है, फाइनल गुड है। समझ में आया? फाइनल गुड्स कौन से गुड्स हैं, which have crossed the boundary line of production, जो प्रोडक्शन की बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर चुके हैं, इन पर और कोई प्रोडक्शन होना नहीं रहता और कोई वैल्यू ऐड होनी नहीं रहती, बस इनका फाइनल यूजर कस्टमर आए और इन्हें खरीद ले। इस तरह के गुड्स को हम लोग क्या बोल देते हैं, फाइनल गुड्स। समझ में आया? वहीं दूसरे होते हैं इंटरमीडिएट गुड्स। देखो इंटरमीडिएट गुड्स पहली बात कौन खरीदता है, सिर्फ और सिर्फ प्रोड्यूसर खरीदता है, ये बात याद रखना। इंटरमीडिएट गुड्स सिर्फ और सिर्फ कौन खरीदता है, प्रोड्यूसर खरीदता है। प्रोड्यूसर जो रॉ मटेरियल परचेज करता है ना, वो रॉ मटेरियल क्या कहलाता है, इंटरमीडिएट गुड कहलाता है। सोफा सेट क्या है, फाइनल गुड है, लेकिन उस सोफा सेट को बनाने के लिए प्रोड्यूसर ने जो वुड्स खरीदी हैं, उसने जो नेल्स कील वगैरह खरीदी हैं, जो फेविकॉल खरीदा है, वो रॉ मटेरियल क्या है, इंटरमीडिएट गुड है, क्योंकि उस पर अभी और प्रोडक्शन होना रहता है और वैल्यू ऐड होनी रहती है, अभी वो पूरी तरह से तैयार नहीं है कि भाई कस्टमर आए और उसे खरीद ले। इस तरह के गुड्स को, रॉ मटेरियल को हम क्या कहते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स कहते हैं। तो एक तो रॉ मटेरियल आ गया इसमें, और एक चीज और आती है, अगर प्रोड्यूसर ने कोई चीज खरीदी है रीसेल करने के लिए, अगर प्रोड्यूसर ने कोई शर्ट परचेज करी है 400 रुपीस की, वो सोच रहा है शर्ट को मैं 600 रुपए में बेचूंगा और रीसेल करूंगा, तो रीसेल करने के लिए अगर कोई चीज खरीदते हैं उसे भी हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स। समझ में आ गया? तो फाइनल गुड्स कौन से गुड्स है, जो पूरी तरह से बनकर तैयार है, फाइनल है, प्रोडक्शन की बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर चुके हैं, भाई इनका कस्टमर आए और इन्हें खरीद ले, कौन से गुड्स है, फाइनल गुड्स है। वहीं इंटरमीडिएट गुड्स कौन परचेज करता है, प्रोड्यूसर परचेज करता है, प्रोड्यूसर का रॉ मटीरियल, और अगर प्रोड्यूसर ने रीसेल करने के लिए कुछ खरीदा है तो वो क्या कहलाता है, इंटरमीडिएट गुड्स। समझ में आ गया? अब देखो जब हम फाइनल गुड्स की बात करते हैं तो फाइनल गुड्स को हम अगेन दो कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं। एक होते हैं फाइनल कंज्यूमर गुड्स। क्या? फाइनल कंज्यूमर गुड्स, इसे हम कंजम्पशन गुड्स भी बोलते हैं, और दूसरा होता है कैपिटल गुड्स। देखो अगर फाइनल गुड्स को खरीदने वाला बंदा कोई कंज्यूमर है, मैं हूं, आप हो, हम लोग अगर किसी चीज को खरीद रहे हैं, क्यों खरीद रहे हैं? क्योंकि उस चीज को परचेज करके हमारी वांट सेटिस्फाई होंगी, हमें एक सेटिस्फैक्शन मिलेगा, तो उन गुड्स को हम लोग क्या बोल देते हैं? कंज्यूमर गुड्स बोल देते हैं। हम लोगों ने ब्रेड परचेज करी, क्लोथ खरीदते हैं, शूज खरीदते हैं, कार परचेज करते हैं, एसी परचेज करते हैं, हम लोग ट्रैक्टर वगैरह खरीदते हैं। क्यों? क्योंकि उन सब चीजों से हमें एक सेटिस्फैक्शन मिलता है। क्या है? कंज्यूमर गुड्स है। माना कि हम लोग उस ब्रेड से सैंडविच बनाएंगे, माना कि हम लोगों ने जो शुगर परचेज करी है उससे हम कॉफी बनाएंगे, चाय बनाएंगे, मिठाई वगैरह बनाएंगे, लेकिन सेल्फ कंजम्पशन के लिए यूज में ले रहे हैं ना, हम प्रोड्यूसर नहीं है, हम उस चीज को बेचेंगे नहीं। तो ये सारी चीजें चाहे हम उसे किसी और चीज में कन्वर्ट करें, ब्रेड से सैंडविच ही क्यों ना बनाएं, ये सारी चीजें क्या कहलाती हैं? कंज्यूमर गुड्स कहलाती हैं, कंजम्पशन गुड्स कहलाती हैं। वहीं कैपिटल गुड्स क्या होते हैं? अगर फाइनल गुड्स को खरीदने वाला बंदा कोई प्रोड्यूसर है और प्रोड्यूसर रॉ मटेरियल नहीं खरीद रहा, क्योंकि रॉ मटेरियल खरीदना क्या होता है? इंटरमीडिएट गुड्स। प्रोड्यूसर रीसेल करने के लिए कुछ नहीं खरीद रहा क्योंकि वो भी इंटरमीडिएट गुड्स हैं, हम फाइनल गुड्स की बात कर रहे हैं। अगर प्रोड्यूसर कोई फिक्स्ड असेट्स खरीदता है, यानी कि वो कोई मशीनरी वगैरह खरीद रहा है जिन चीजों की हेल्प से वो फर्दर प्रोडक्शन करेगा, सालों साल वो प्रोडक्शन प्रोसेस में उस मशीनरी को, उस फिक्स्ड असेट को यूज करने वाला है, इन फिक्स्ड असेट्स को हम लोग बोलते हैं फाइनल प्रोड्यूसर गुड, यानी कि कैपिटल गुड्स। ये क्या है? मशीन्स वगैरह हैं, ट्रैक्टर्स खरीदे, थ्रेशर्स खरीदे, हार्वेस्टर्स खरीदे, मशीन्स वगैरह खरीदी ताकि इनकी हेल्प से फर्दर प्रोडक्शन हो। इस तरह के फाइनल गुड्स को हम लोग क्या बोलते हैं? कैपिटल गुड्स। समझ में आ गई यहाँ तक बातें, क्लियर है? अब देखो कंज्यूमर गुड्स पर जो खर्चा करा जाता है, हम लोग जो कंज्यूमर गुड्स पर खर्चा कर रहे हैं उस एक्सपेंडिचर को बोला जाता है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। समझ में आया? वहीं प्रोड्यूसर जो फिक्स्ड असेट्स पर यानी कि कैपिटल गुड्स पर जो खर्चा कर रहा है उसे हम लोग बोलते हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर हम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर दोनों को प्लस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा फाइनल गुड्स पर टोटल कितना एक्सपेंडिचर करा गया है, खर्चा करा गया है। समझ में आ गई यहाँ तक बातें? और जब भी हम नेशनल इनकम निकालते हैं तो नेशनल इनकम में हम लोग हमेशा सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू को ही लेते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को नहीं लेते, क्योंकि अगर एक सोफा सेट 35,000 रुपीज में बिक रहा है, ये क्या है? फाइनल गुड है, तो इस फाइनल गुड की वैल्यू में ऑलरेडी वुड्स की वैल्यू आ गई, फेविकॉल की वैल्यू आ गई, उस पर जो पॉलिश वगैरह लग रही है, सारी कॉस्ट इसमें इंक्लूडेड है। तो सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू को लेते हैं, इसमें इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू अपने आप आ जाती है। तो नेशनल इनकम में कभी भी इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को नहीं लिया जाता। समझ में आ गई? क्लियर है यहाँ तक चीजें? फाइनल गुड्स समझ में आ गया। आगे बात करते हैं इंटरमीडिएट गुड्स। इंटरमीडिएट गुड्स कौन खरीदता है? प्रोड्यूसर खरीदता है। ये वो गुड्स हैं जिन्होंने अभी प्रोडक्शन की बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं करा है, इन पर और प्रोडक्शन होना रहता है और वैल्यू ऐड होनी रहती है, और ये अभी तैयार नहीं है कि फाइनल यूजर आए और इन्हें खरीद ले। लकड़ी कभी तैयार नहीं है कि फाइनल यूजर आए और उसे खरीद ले, उस लकड़ी को सोफा सेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा।
हम लोग चॉकलेट लाने गए हैं तो चॉकलेट लाने गए हैं तो वहां पर जो शुगर रखी है, वहां पर जो आटा वगैरह रखा है वो भी पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं है। जब चॉकलेट बनेगी तभी हम उसे खरीद सकते हैं, तो फाइनल यूजर इन्हें परचेज नहीं कर सकता। या फिर अगर प्रोड्यूसर रीसेल करने के लिए कोई चीज खरीदता है उसे भी हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स। समझ में आया? और इंटरमीडिएट गुड्स पर जो खर्चा करा जाता है उस खर्चे को हम लोग बोलते हैं इंटरमीडिएट कंजम्पशन या फिर इंटरमीडिएट कॉस्ट। करेक्ट है, यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई। एक छोटा सा फॉर्मूला और बताती हूँ, कभी भी अगर ग्रॉस वैल्यू एडिशन निकालना हो, आगे चलकर आप लोग पढ़ोगे आगे वाले चैप्टर्स में, तो सिंपल सा फॉर्मूला है वैल्यू ऑफ आउटपुट में से इंटरमीडिएट कंजम्पशन को माइनस कर दो। मैंने कहा value of output sofa set कितने में बिक रहा है, 35,000 में। फाइनल वैल्यू है, सोफा सेट को हम 35,000 रुपीज में सेल कर रहे हैं, उसमें से इंटरमीडिएट कंजम्पशन माइनस कर दो कि वुड्स वगैरह, फेविकॉल वगैरह, पॉलिश वगैरह, जितना भी रॉ मटीरियल है वो कितने का आया। माना कि रॉ मटीरियल आया 20,000 रुपीज का, तो अब जो हमारे पास में 15,000 आ रहा है, ये 15,000 क्या है, ग्रॉस वैल्यू एडिशन। क्या होता है, ग्रॉस वैल्यू एडिशन। और मैंने बता दिया इंटरमीडिएट गुड्स को हम कभी भी नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं करते, सिर्फ फाइनल गुड्स को ही करते हैं, क्योंकि फाइनल गुड्स की वैल्यू के अंदर अपने आप इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू इंक्लूडेड है। अगर हम दोनों चीजों को ऐड कर देंगे तो हम एक ही चीज को दो बार काउंट करेंगे, इसकी वजह से एक एरर क्रिएट हो जाता है जिसे हम बोलते हैं डबल काउंटिंग। समझ में आ गई यहां तक सारी बातें? आगे बढ़ते हैं। देखो एक टॉपिक आता है द सेम गुड में बी फाइनल और इंटरमीडिएट। बहुत ध्यान से समझना, एक जो गुड है वो किसी के लिए फाइनल गुड भी हो सकता है, चाहे वो फाइनल कंज्यूमर गुड हो, चाहे फाइनल प्रोड्यूसर गुड हो, कैपिटल गुड हो, और वो सेम गुड इंटरमीडिएट गुड भी हो सकता है। हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। ये उस गुड के एंड यूज पर डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि उस गुड को खरीद कौन रहा है, यूज कौन कर रहा है। देखो अगर हम लोग शुगर परचेज करते हैं, चाहे हम उससे चाय बनाए, कॉफी बनाए, कुछ भी बनाए, हम लोग जो शुगर परचेज कर रहे हैं वो शुगर क्या है, फाइनल कंज्यूमर गुड है। समझ में आया? वही शुगर अगर फैक्ट्री में यूज करी जाए चॉकलेट बनाने के लिए तो वो शुगर क्या है, रॉ मटेरियल है, तो वो शुगर क्या बन जाएगी, इंटरमीडिएट गुड बन जाएगी। समझ में आया? फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूं, मान लो एक फार्मर ने ट्रैक्टर खरीदा है ताकि वो उस ट्रैक्टर की हेल्प से फर्दर प्रोडक्शन कर सके, तो वो ट्रैक्टर क्या है, फार्मर का फिक्स्ड असेट है, यानी कि फाइनल प्रोड्यूसर गुड है। समझ में आया? फाइनल प्रोड्यूसर गुड है। वहीं अगर कोई ट्रैक्टर खरीदता है, कोई दुकानदार, कोई प्रोड्यूसर ट्रैक्टर खरीदता है रीसेल करने के लिए, पैसा कमाने के लिए, तो रीसेल करने के लिए अगर आप कोई चीज खरीद रहे हो तो वो चीज क्या होती है, इंटरमीडिएट गुड। समझ में आ गया? तो सेम गुड, फाइनल गुड और इंटरमीडिएट गुड दोनों हो सकता है, डिपेंड करता है उसे परचेज करने वाला बंदा कौन है। तो देखो कंक्लूजन हम लोगों ने क्या निकाला, अगर प्रोड्यूसर रॉ मटेरियल खरीदता है तो रॉ मटेरियल किसमें आता है, इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर। प्रोड्यूसर अगर रीसेल करने के लिए कुछ खरीदता है, जैसे ट्रैक्टर खरीदा, वो भी किसमें आएगा, इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर।
अगर प्रोड्यूसर फिक्स्ड असेट्स मशीनरी वगैरह खरीदता है तो वो क्या है, फाइनल प्रोड्यूसर गुड है, जिसे हम बोलते हैं कैपिटल गुड। और अगर हाउस होल्ड सेक्टर कोई चीज खरीदता है सेल्फ कंजम्पशन के लिए, उसे हम बोलते हैं फाइनल कंज्यूमर गुड। समझ में आ गया? आगे बढ़िए, देखो डिफरेंस है इंटरमीडिएट गुड्स और फाइनल गुड्स दोनों में क्या डिफरेंस होता है। इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर एक तो प्रोड्यूसर का रॉ मटेरियल आ जाता है, और अगर प्रोड्यूसर कोई चीज रीसेल करने के लिए खरीदता है वो भी किसमें आ जाता है, इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर। फाइनल गुड्स के अंदर क्या होता है, कंज्यूमर अगर किसी चीज को खरीद रहा है सेल्फ कंजम्पशन के लिए, वो क्या है, फाइनल कंज्यूमर गुड। वहीं प्रोड्यूसर जो मशीनरी, जो फिक्स्ड असेट्स खरीदता है फर्दर प्रोडक्शन के लिए, वो भी किसमें आते हैं, फाइनल गुड्स के अंदर, फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स। समझ में आया? इंटरमीडिएट गुड्स कौन से गुड्स हैं जो अभी प्रोडक्शन की बाउंड्री लाइन के अंदर अंदर ही हैं, इन पर और प्रोडक्शन होना रहता है और वैल्यू ऐड होनी रहती है। वहीं फाइनल गुड्स कौन से गुड्स होते हैं जिन्होंने प्रोडक्शन की बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर दिया है, रेडी है कि फाइनल यूजर आए और इन्हें खरीद ले। इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर अभी और वैल्यू ऐड होनी रहती है, फाइनल गुड्स के अंदर कोई वैल्यू ऐड होनी नहीं रहती। जब हम नेशनल इनकम निकालते हैं तो उसमें हम इंटरमीडिएट गुड्स को इंक्लूड नहीं करते, हम सिर्फ कौन से गुड्स को इंक्लूड करते हैं, फाइनल गुड्स को इंक्लूड करते हैं। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। अब देखो बात करते हैं कंज्यूमर गुड्स की, जो हम लोगों ने देखा था ना फाइनल कंज्यूमर गुड, जिसे हम कंजम्पशन गुड्स भी बोलते हैं, जो हम लोग खरीदते हैं ताकि हमारी वांट सेटिस्फाई हो सके। तो ये जो कंज्यूमर गुड्स होते हैं इन्हें अगेन हम फोर कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक होते हैं ड्यूरेबल गुड्स, एक है सेमी ड्यूरेबल गुड्स, एक है नॉन ड्यूरेबल गुड्स और लास्ट होते हैं सर्विसेज यानी कि नॉन मटीरियल गुड्स। देखो नाम से ही समझ में आ रहा है, ड्यूरेबल गुड्स यानी कि वो गुड्स जो सालों साल चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉस्टली फर्नीचर हो गया, गाड़ी हो गई, वॉशिंग मशीन हो गया, एसी वगैरह हो गए, जो सालों साल चलते हैं और इनकी वैल्यू भी बहुत हाई होती है। इस तरह के गुड्स को हम बोलते हैं ड्यूरेबल गुड्स। समझ में आया? एक होते हैं semi durable goods. Semi durable goods वो गुड्स होते हैं जो एक साल या फिर एक साल से थोड़ा सा ज्यादा चलते हैं, स्पेशली कपड़े वगैरह या फिर कोई क्रॉकरी हो गई, कोई बर्तन वगैरह हो गए, कोई छोटा मोटा फर्नीचर हो गया जो एक साल या एक साल से थोड़ा सा ज्यादा चलेगा और इनकी वैल्यू कंपैरेटिवली थोड़ी सी कम होती है। इस तरह के गुड्स को हम बोलते हैं सेमी ड्यूरेबल गुड्स। फिर आते हैं नॉन ड्यूरेबल गुड्स, इसे हम सिंगल यूज कंजम्पशन गुड्स भी बोलते हैं। ऐसे गुड्स जिन्हें हमने एक बार यूज करा, एक बार यूज करते ही खत्म हो गए। ब्रेड आपने खा ली, जितनी आपने खा ली उतनी तो खत्म हो गई, पेट्रोल आपने जितना कंज्यूम कर लिया उतना खत्म हो गया, दूध आपने जितना पी लिया, टूथपेस्ट आपने जितना यूज कर लिया उतना तो खत्म हो गया ना। आप बार बार एक जो सेम आप यूज कर चुके हो उसे बार बार यूज नहीं कर सकते, एक बार यूज करते ही ये सारी चीजें खत्म हो जाती है। इस तरह के गुड्स को बोलते हैं नॉन ड्यूरेबल या फिर semi single use consumption goods. और लास्ट होती हैं सर्विसेज। सर्विसेज का दूसरा नाम है नॉन मटीरियल गुड्स। आप मेरी सर्विसेज ले रहे हो, डॉक्टर, लॉयर, सीए वगैरह की सर्विसेज लेते हो, तो सर्विसेज को आप सिर्फ महसूस कर सकते हो, इन्हें आप टच नहीं कर सकते। इसी को हम क्या बोलते हैं, नॉन मटीरियल गुड्स। समझ में आ गया? क्लियर है यहाँ तक?
आगे आता है, एक होता है कैपिटल गुड्स, हम लोगों ने देखा था फाइनल गुड्स के अंदर एक तो थे फाइनल कंज्यूमर गुड्स और दूसरे कौन से थे कैपिटल गुड्स। कैपिटल गुड्स कौन से हैं? प्रोड्यूसर जो फिक्स्ड असेट्स खरीदता है, जो मशीनरी वगैरह खरीदता है, जिनकी वैल्यू भी बहुत ज्यादा होती है और इन्हें वो प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर रिपीटेडली बार बार यूज करता है फर्दर प्रोडक्शन के लिए, इन गुड्स को हम बोलते हैं कैपिटल गुड्स। और इन पर हमेशा डेप्रीशिएशन लगता है, यानी कि इन मशीनरी वगैरह की वैल्यू जो है वो टाइम के साथ फिर डेप्रीशिएट होती है, वैल्यू गिरती जाती है। एग्जाम्पल क्या हो गया? प्लांट एंड मशीनरी। समझ में आ गया? आगे बात करते हैं, all capital goods are producer goods but all producer goods are not capital goods. Why? देखो एक क्वेश्चन है, सारे के सारे कैपिटल गुड्स तो प्रोड्यूसर गुड्स हैं, लेकिन सारे के सारे प्रोड्यूसर गुड्स कैपिटल गुड्स नहीं होते। देखो प्रोड्यूसर गुड्स मतलब प्रोड्यूसर जिन भी चीजों को खरीदता है वो सारी चीजें क्या कहलाती हैं? प्रोड्यूसर गुड्स कहलाती हैं। जैसे प्रोड्यूसर तो रॉ मटीरियल भी परचेज करता है, सोफा सेट बनाने के लिए वो जो वुड्स और जो नेल्स जो फेविकॉल परचेज कर रहा है, वो रॉ मटीरियल खरीद रहा है, वो भी क्या है? प्रोड्यूसर का गुड है। प्रोड्यूसर तो मशीनरी वगैरह भी खरीदता है, फिक्स्ड असेट्स वगैरह भी खरीदता है। ये जो मशीनरी है इसे हम लोग क्या बोलते हैं? कैपिटल गुड्स बोलते हैं। तो सारे के सारे कैपिटल गुड्स तो प्रोड्यूसर गुड्स के अंदर आते हैं। प्रोड्यूसर गुड्स का स्कोप बहुत बड़ा है, उसमें तो सारी चीजें आ गई, रॉ मटेरियल भी आ गया, मशीनरी वगैरह भी आ गई, तो सारे कैपिटल गुड्स प्रोड्यूसर गुड्स के अंदर आते हैं, लेकिन सारे के सारे प्रोड्यूसर गुड्स कैपिटल गुड्स नहीं है। कैपिटल गुड्स के अंदर सिर्फ क्या आती हैं? फिक्स्ड असेट्स आते हैं, मशीनरी वगैरह आती हैं। It does not include raw material, इसमें रॉ मटीरियल नहीं आता, तो हम बोल सकते हैं सारे प्रोड्यूसर गुड्स कैपिटल गुड्स नहीं होते। करेक्ट है? आगे बढ़ जाएं। All machines are not capital goods. Again बहुत काम की बात है, सारी की सारी जो मशीन्स होती हैं वो कैपिटल गुड्स नहीं होती। कैपिटल गुड्स कौन से गुड्स होते हैं? जो प्रोड्यूसर यूज करता है ताकि वो इनकी हेल्प से फर्दर प्रोडक्शन कर सके। फॉर एग्जाम्पल एक सिलाई मशीन की बात करते हैं, अगर सिलाई मशीन घर में मम्मी यूज कर रही है सिलाई करने के लिए, तो वो सिलाई मशीन सिर्फ मशीन है, वो कैपिटल गुड नहीं है, वो मम्मी का फाइनल कंज्यूमर गुड है। समझ में आया? जो सिलाई मशीन मम्मी यूज कर रही है वो क्या है? फाइनल कंज्यूमर गुड है। लेकिन अगर वही सिलाई मशीन बुटीक में यूज करी जाती है फर्दर ड्रेसेस बनाने के लिए, फर्दर प्रोडक्शन करने के लिए, तो वो सिलाई मशीन बुटीक का क्या है? कैपिटल गुड है, फाइनल प्रोड्यूसर गुड है। समझ में आया? फॉर एग्जाम्पल अगर एक कार हम लोग खरीदते हैं हमारी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, वो क्या है? फाइनल कंज्यूमर गुड है। लेकिन अगर एक टूरिस्ट कंपनी अपने टूरिस्ट को घुमाने के लिए कोई गाड़ी खरीदती है तो वो गाड़ी उनके लिए क्या है? फाइनल प्रोड्यूसर गुड है, यानी कि कैपिटल गुड है। समझ में आ गया? आगे बात करते हैं difference between consumption goods and capital goods. Consumption goods कौन से गुड्स हैं जो हम लोग खरीद रहे हैं हमारी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए। कैपिटल गुड्स यानी कि मशीनरी वगैरह जो प्रोड्यूसर खरीदता है ताकि वो इनकी हेल्प से फर्दर प्रोडक्शन कर सके। तो ये वो गुड्स हैं जिनसे हमारी वांट सेटिस्फाई हो रही हैं, ये वो गुड्स हैं जिनकी हेल्प से फर्दर प्रोडक्शन होता है। Most consumption goods have limited life time. ज्यादातर जो कंजम्पशन गुड्स होते हैं उनका लाइफ टाइम लिमिटेड होता है। कपड़े वगैरह या फिर खाने पीने की चीजें, इनका लाइफ टाइम बहुत कम होता है। लेकिन जो कैपिटल गुड्स हैं यानी कि प्रोड्यूसर की जो मशीनरी वगैरह है, ये चीजें सालों साल चलती हैं, दस दस बीस बीस साल चलती है, इनकी लाइफ ज्यादा होती है। These goods are consumed by the household, ये सारी चीजें हम लोग खरीदते हैं, इसीलिए इन्हें बोला जाता है डायरेक्ट डिमांड।
वहीं ये सारी चीजें कौन खरीदता है? प्रोड्यूसर खरीदता है, ताकि वो इन चीजों से फर्दर प्रोडक्शन कर सके। तो इन्हें बोला जाता है डिराइव्ड डिमांड। कंजम्पशन गुड्स पे जो खर्चा करते हैं उसे हम बोलते हैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, पीछे देखा था। कैपिटल गुड्स पे जो प्रोड्यूसर खर्चा करता है उसे हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। अगर कंट्री के अंदर ज्यादा से ज्यादा कंजम्पशन गुड्स बनेंगे तो हम लोग इन चीजों को कंज्यूम करेंगे, हमारा क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होगा। वहीं अगर कंट्री के अंदर ज्यादा से ज्यादा कैपिटल गुड्स, मशीन्स वगैरह बनेंगी तो मशीनों की हेल्प से प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, हमारी कंट्री का जीडीपी इंक्रीज होगा। समझ में आ गया? आगे बात आती है कंपोनेंट्स ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, यानी कि जो पीछे हम लोगों ने देखा था कंज्यूमर गुड्स पर जो खर्चा करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के कंपोनेंट्स की बात करते हैं तो देखो गुड्स पर खर्चा जो है वो हाउस होल्ड सेक्टर भी करता है। हम लोग बहुत सारे गुड्स खरीदते हैं, चाय, चीनी, सब्जी वगैरह बहुत सारी चीजें, क्योंकि इनसे हमारी वांट सेटिस्फाई होती हैं। गवर्नमेंट भी बहुत सारी चीजें खरीदती है, गवर्नमेंट भी फूड ग्रेन्स वगैरह खरीदती है ताकि वो गरीबों को सप्लाई कर सके। तो सरकार भी बहुत सारी चीजें खरीदती है, डिफेंस फोर्सेस के लिए खरीदती है या फिर सोसाइटी के वेलफेयर के लिए खरीदती है, बहुत सारे फूड ग्रेन्स खरीद के गरीब लोगों को सप्लाई करती है। वहीं जो नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशंस है जैसे एनजीओ वगैरह हैं, मंदिर वगैरह हैं, मस्जिद वगैरह हैं, ये भी बहुत सारी चीजें खरीदते हैं ताकि इन सारी चीजों को वो चैरिटी के लिए यूज में ले सके। तो अगर हम तीनों को प्लस कर देंगे, हाउस होल्ड सेक्टर जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर रहा है, सरकार जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर रही है, प्लस ये नॉन प्रॉफिट प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, मंदिर वगैरह जो खर्चा कर रहे हैं, इन तीनों को प्लस कर देंगे तो हमें मिल जाएगा कंट्री में टोटल कितना कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हो रहा है। उसके बाद में आता है कंपोनेंट्स ऑफ इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या है? प्रोड्यूसर जो मशीनरी वगैरह खरीद रहा है वो क्या है? एक तरह से इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट का मतलब है increase in the stock of capital. मैंने कहा मान लो साल के शुरुआत के अंदर प्रोड्यूसर ने बिजनेस के अंदर 10 लाख रुपए लगा रखे थे। कितने रुपए लगा रखे थे? 10 लाख रुपए लगा रखे थे। 10 लाख की बिजनेस के अंदर मशीनरी वगैरह थी, 10 लाख का बिजनेस के अंदर स्टॉक पड़ा था, माल वगैरह था, और साल के एंड में मान लो टोटल खर्चा हो गया, टोटल इन्वेस्टमेंट हो गई 12 लाख रुपीस की। साल के एंड में मान लो मशीन वगैरह में इतना पैसा लगा रखा है, तो इस साल कितनी इन्वेस्टमेंट हुई? 2 लाख की इन्वेस्टमेंट हुई ना, यही इन्वेस्टमेंट है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? Capital formation. तो देखो इन्वेस्टमेंट दो तरह की होती है, एक होती है फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट और दूसरी होती है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। प्रोड्यूसर जो फिक्स्ड असेट्स में पैसा लगाता है, जो मशीनरी वगैरह खरीदता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। इसी का दूसरा नाम है फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन। याद रखना क्या नाम है? Fixed capital formation. जरूरी क्यों है? क्योंकि अगर मशीनें खरीदी जाएंगी तो प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज होगी, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन होगा, ज्यादा से ज्यादा अगर आउटपुट जनरेट होगा तो कंट्री का जीडीपी इंक्रीज होगा। और अगर बहुत सारी मशीन्स खरीद रखी है तो कभी भी अगर एडिशनल डिमांड आती है तो प्रोड्यूसर उस एडिशनल डिमांड को फुलफिल कर सकता है। तो एक तो हो गया फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट, दूसरा होता है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। प्रोड्यूसर के पास में जो रॉ मटेरियल का स्टॉक रखा हुआ है, जो सेमी फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक रखा हुआ है, या फिर जो फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक रखा हुआ है, रॉ मटेरियल वुड्स वगैरह हो गई। फिनिश्ड गुड्स क्या है कि उस वुड से सोफा सेट वगैरह बन गया। सेमी फिनिश्ड गुड्स क्या है कि अभी वुड का स्ट्रक्चर बना रखा है, सोफा सेट का स्ट्रक्चर बना रखा है, अभी उस पर पॉलिश होनी है, गद्दी वगैरह लगनी है। तो इस इन तीनों चीजों के स्टॉक को बोला जाता है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। समझ में आ गया?
रॉ मटेरियल क्यों जरूरी है? रॉ मटेरियल जरूरी है ताकि हमेशा प्रोड्यूसर के पास में इनपुट्स रहे, रॉ मटेरियल रहे। अगर उसके पास में हमेशा रॉ मटेरियल रहेगा तो प्रोड्यूसर को डेली बेसिस पर रॉ मटेरियल परचेज करने की जरूरत नहीं है। कभी भी मार्केट की अनसर्टेनिटीज को उसे फेस नहीं करना पड़ेगा। मान लो बारिश वगैरह आ रही है, रॉ मटेरियल लेकर आना पॉसिबल नहीं है, ऐसी सिचुएशन नहीं होगी। अगर उसके पास में इनफ रॉ मटेरियल का स्टॉक है वो आराम से प्रोडक्शन कर सकता है। और फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक होना क्यों जरूरी है? ताकि जैसे ही एडिशनल डिमांड आए प्रोड्यूसर अपनी एडिशनल डिमांड को फुलफिल कर सके, उसके गोडाउन के अंदर सफिशिएंट फिनिश्ड गुड्स रखे हुए हैं। समझ में आ गया? एक छोटी सी बात है, डिजायर्ड इन्वेंट्री स्टॉक और अनडिजायर्ड इन्वेंट्री स्टॉक क्या होता है। देखो, डिजायर्ड इन्वेंट्री स्टॉक, प्रोड्यूसर ने इन्वेंट्री रख रखी है, स्टॉक रख रखा है रॉ मटेरियल का, फिनिश्ड गुड्स का, सेमी फिनिश्ड गुड्स का, अपनी डिमांड के हिसाब से उसने स्टॉक रख रखा है कि यार इतनी डिमांड आएगी, डिमांड के अकॉर्डिंग उसने स्टॉक रख रखा है, that is desired inventory stock. लेकिन उसने सोचा था मान लो डिमांड आएगी पचास हजार रुपए की, पचास हजार तक की है ना, डिमांड पचास हजार तक की आएगी, उसने इतना स्टॉक रख रखा है, मान लो डिमांड सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड तक की ही आई, तो जो एक्स्ट्रा थर्टी थाउजेंड बच गया उसके पास में स्टॉक फिनिश्ड गुड्स का, उसे हम बोलते हैं अनडिजायर्ड इन्वेंट्री स्टॉक। समझ में आया? आगे बात करते हैं ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, नेट इन्वेस्टमेंट और डेप्रीशिएशन। देखो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होता है, बहुत ध्यान से समझना, यानी कि एक साल के अंदर अंदर जितना भी कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन हुआ है, कैपिटल गुड्स मतलब मशीनों वगैरह का जो प्रोडक्शन हुआ है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। अब देखो इसके अंदर दो चीजें आती हैं, capital goods used for replacement of existing capital stock which is worn out। मान लो कोई मशीनरी वगैरह थी जो खराब हो गई या फिर कोई डैमेज वगैरह हो गया है मशीनरी वगैरह को, कोई भी हमारा कैपिटल स्टॉक था, कोई मशीनरी वगैरह थी जो वॉर्न आउट हो गई, खराब हो गई, या फिर समय के साथ साथ में उसकी वैल्यू गिर गई, जिसे हम डेप्रीशिएशन भी बोलते हैं। किसी असेट की अगर समय के साथ साथ में वैल्यू गिर जाती है, असेट खराब होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, डेप्रीशिएशन या फिर रिप्लेसमेंट इन्वेस्टमेंट। क्या कहते हैं, रिप्लेसमेंट इन्वेस्टमेंट। तो इन चीजों को रिप्लेस करने के लिए हम लोगों ने जो कैपिटल गुड्स खरीदे हैं, एक दस लाख रुपए तक की मशीनरी खराब हो गई, उसे रिप्लेस करने के लिए हम लोगों ने एक और दस लाख रुपए तक की जो मशीनरी खरीदी है वो भी इसी के अंदर आता है, यानी कि रिप्लेस करने के लिए हम लोगों ने जो खरीदा है वो भी ग्रॉस इन्वेस्टमेंट के अंदर आया। और हम लोगों ने एडिशनल कैपिटल स्टॉक खरीदा है, वो तो मशीनरी खरीदी है ही, साथ में हम लोगों ने एक एक्स्ट्रा मशीनरी और खरीद ली ताकि हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाए, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, नेट इन्वेस्टमेंट। दोनों को प्लस कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। समझ में आया? मान लो दस लाख रुपए तक की हमारी एक मशीनरी खराब हो गई थी, उसे रिप्लेस करने के लिए हम लोगों ने एक दस लाख रुपए तक की मशीनरी खरीदी, प्लस हम लोगों ने पांच लाख की मशीनरी और खरीद ली, एडिशनल मशीनरी, ताकि हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज हो सके, इसे हम बोलते हैं नेट इन्वेस्टमेंट। दोनों को प्लस कर दो, ये फिफ्टीन लाख क्या होता है हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। समझ में आया? रिप्लेस करने के लिए जो मशीनरी खरीदते हैं उसी को हम डेप्रीशिएशन भी बोलते हैं। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कैसे निकलता है, इसमें एक तो ये नेट इन्वेस्टमेंट आ गया जो हम लोगों ने एडिशनल मशीनरी खरीदी, प्लस इसमें ये डेप्रीशिएशन आ गया, यानी कि जो हमारे पुरानी मशीनरी को रिप्लेस करने के लिए खरीदा है। समझ में आया? और कभी भी अगर हमें नेट इन्वेस्टमेंट निकालना होता है तो हम कैसे निकालते हैं, ग्रॉस में से डेप्रीशिएशन को माइनस कर दो।
अगर नेट इन्वेस्टमेंट निकालना है तो कैसे करोगे, ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन को माइनस कर दोगे। समझ में आया? नेट इन्वेस्टमेंट क्यों जरूरी है, एडिशनल मशीनरी खरीदना क्यों जरूरी है? अगर हम एडिशनल मशीनरी खरीदेंगे तो क्या होगा, इन्वेस्टमेंट होगा, हमारा स्टॉक ऑफ कैपिटल इंक्रीज होगा। स्टॉक ऑफ कैपिटल इंक्रीज होगा तो हमारी लेबर के पास में ज्यादा से ज्यादा मशीनरी अवेलेबल होगी, लेबर की एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, लेबर की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, मशीनें ज्यादा होंगी, मशीनें ज्यादा हैं, प्रोडक्शन ज्यादा हो सकता है, तो उन मशीनों पर काम करने के लिए हमें और लेबर को भी हायर करना पड़ेगा, प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज होगी, कंट्री का जीडीपी इंक्रीज होगा। समझ में आया? आगे देखो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट और नेट इन्वेस्टमेंट में दोनों में क्या डिफरेंस है। नेट इन्वेस्टमेंट के अंदर हम लोग जो नया असेट खरीदते हैं ना, जो नई मशीनरी खरीदते हैं, सिर्फ उसी को लेते हैं। ग्रॉस इन्वेस्टमेंट में हम दोनों को लेते हैं। हम लोगों ने जो हमारी पुरानी मशीनरी, एग्जिस्टिंग मशीनरी को रिप्लेस करने के लिए जो नई मशीनरी खरीदी है वो भी लेंगे, प्लस एडिशनल मशीनरी जो हम लोगों ने खरीदी है, जो न्यू असेट खरीदा है, एक्स्ट्रा असेट, उसे भी लेंगे, दोनों चीजों को लेंगे। इसके अंदर हम लोगों ने डेप्रिसिएशन को इंक्लूड करा है, यानी कि पुरानी वाली मशीनरी को रिप्लेस करने के लिए हम लोगों ने जो नई मशीनरी खरीदी है वो भी इसमें इंक्लूडेड है। इसके अंदर हम लोग डेप्रिसिएशन को इंक्लूड नहीं करते, सिर्फ एडिशनल मशीनरी को लेते हैं। It shows net addition to existing capital stock. इसमें हमें पता चल रहा है हम लोगों ने कितना नेट एडिशन किया, कितनी एक्स्ट्रा मशीनरी और खरीदी है। इससे हमें नेट एडिशन का पता नहीं चलता, इसमें रिप्लेसमेंट वाली मशीनरी भी आ जाती है। It need not necessary lead to increase in production capacity. इसकी वजह से जरूरी नहीं है हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज हो। हम लोगों की 10 लाख रुपए तक की मशीनरी खराब हो गई थी, उसे रिप्लेस करने के लिए हम लोगों ने एक नई 10 लाख रुपए तक की मशीनरी खरीद ली, तो इसकी वजह से थोड़ी ना हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। प्रोडक्शन कैपेसिटी तो हमारी तब इंक्रीज होगी जब हम नेट इन्वेस्टमेंट करेंगे, यानी कि एडिशनल मशीनरी खरीदेंगे। कि 10 लाख रुपए तक की मशीनरी तो है ही, साथ में हम लोगों ने 5 लाख रुपीज तक की मशीनरी और खरीद ली, 15 लाख रुपए तक की मशीनरी हमारे पास में है, तब हमारा प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज होगी। समझ में आया? फिर बात करते हैं डेप्रीशिएशन क्या होता है। आप सबको पता है जब भी फिक्स्ड असेट की वैल्यू गिरती जाती है टाइम के साथ साथ में, नॉर्मल वियर एंड टीयर की वजह से, क्योंकि हम उस फिक्स्ड असेट को बार बार यूज कर रहे हैं, कई बार एक्सीडेंटल डैमेजेस भी हो जाते हैं, मशीनरी गिर वगैरह गई, या फिर एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस भी होता है कि टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई तो हमें नई टेक्नोलॉजी का टीवी लेना पड़ेगा, लैपी वगैरह लेना पड़ेगा। तो जब समय के साथ साथ में किसी फिक्स्ड असेट, किसी मशीनरी की वैल्यू गिरती है, उसे हम क्या बोलते हैं, डेप्रीशिएशन। इसका दूसरा नाम है कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल। क्या बोलते हैं, कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल। और इसके लिए हम एक गुल्लक भी बनाते हैं, जिस गुल्लक का नाम होता है डेप्रीशिएशन रिजर्व फंड। देखो क्या होता है डेप्रीशिएशन रिजर्व फंड क्यों बनाया जाता है, हमें पता है 10-15 साल बाद में हमारी मशीनरी पर डेप्रीशिएशन लगता जाएगा, उसकी वैल्यू गिरती जाएगी, हमें उसे एक नई मशीनरी से रिप्लेस करना पड़ेगा, ऐसा ही होता है। तो उसके लिए हम एक गुल्लक बनाते हैं, जिस गुल्लक में हम हर साल थोड़ा थोड़ा अमाउंट डालते जाते हैं। जब हमारी पूरी मशीनरी खराब हो जाएगी तो उस गुल्लक को फोड़ेंगे, उसमें से पैसा निकालेंगे और एक नई मशीनरी खरीद लेंगे, उसे रिप्लेस कर देंगे। तो इस गुल्लक को, इस रिजर्व, इस फंड को बोला जाता है डेप्रीशिएशन रिजर्व फंड। क्यों जरूरी है? ताकि कल को जब हम हमारी मशीनरी को रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास में सफिशिएंट फंड्स अवेलेबल हो।
अगर हम ये गुल्लक नहीं बनाएंगे तो कहीं ना कहीं हमारी इन्वेस्टमेंट कम रहेगी। इन्वेस्टमेंट कम होगा तो ऑब्वियस ही बात है कंट्री के अंदर लेवल ऑफ आउटपुट कम होगा, मशीनें कम है तो प्रोडक्शन कम होगा और इकोनॉमी हमारी चले जाएगी इकोनॉमिक स्लो डाउन के अंदर, हमें एक स्लो डाउन, एक गरीबी फेस करनी पड़ेगी। समझ में आ गया? आगे बात करते हैं एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस और अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस। देखो जब किसी फिक्स्ड असेट की वैल्यू गिरती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी में कोई चेंज आ गया, टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई तो लैपटॉप पुराना हो गया, टीवी वगैरह पुराना हो गया, या फिर कस्टमर्स की डिमांड बदल गई, कस्टमर्स नई टाइप की चीज चाहते हैं, तो उसे हम बोलते हैं एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस। पीछे भी देखा था डेप्रीशिएशन होता है, इसकी वजह से असेट की वैल्यू गिरती है। एक होता है अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस, अगर कोई नेचुरल कैलामिटी आ गई, मान लो अर्थक्वेक आ गए, फ्लड्स वगैरह आ गए, हमारी मशीनरी खराब हो गई, उसे हम बोलते हैं अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस। समझ में आया? इसे हम डेप्रीशिएशन के अंदर इंक्लूड करते हैं, पीछे हम लोगों ने देखा था, लेकिन ये डेप्रीशिएशन का पार्ट नहीं है, इसे हम बोलते हैं कैपिटल लॉस। इसे मेंटेन करने के लिए हम एक गुल्लक बनाते हैं जिसका नाम होता है डेप्रीशिएशन रिजर्व फंड, लेकिन इसके लिए हम कोई गुल्लक मेंटेन नहीं करते, इसके लिए हम हमारे असेट का क्या करा के रखते हैं, इंश्योरेंस करा के रखते हैं। एक डिफरेंस और है consumption of fix capital. Consumption of fix capital किसे बोलते हैं? डेप्रीशिएशन का दूसरा नाम है कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल। और एक होता है कैपिटल लॉस, पीछे भी हम लोगों ने देखा था। डेप्रीशिएशन का मतलब क्या है? जब भी किसी फिक्स्ड असेट की वैल्यू गिरती है नॉर्मल वियर एंड टीयर की वजह से, या फिर कोई एक्सीडेंटल डैमेज हो गया, या फिर टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई, वो क्या है? डेप्रीशिएशन है। लेकिन अगर किसी फिक्स्ड असेट की वैल्यू गिर जाती है किसी नेचुरल कैलामिटी की वजह से, अर्थक्वेक, फ्लड्स वगैरह की वजह से, उसे हम क्या बोलते हैं? कैपिटल लॉस बोलते हैं। It occurs while they are being continuously used in the process of production. Depreciation सिर्फ तभी लगता है जब हम हमारे असेट को कंटिन्यूअसली यूज कर रहे हैं, तभी वो असेट घिसेगा, तभी कोई ना कोई एक्सीडेंट होगा, तभी उसकी वैल्यू गिरेगी। लेकिन यहाँ पर अगर हमारा असेट एज इट इज रखा हुआ भी है, अचानक से अर्थक्वेक आ गया, तब भी हमारा असेट डिस्ट्रॉय हो सकता है, उसकी वैल्यू गिर सकती है। इसे हम मैनेज कर सकते हैं डेप्रीशिएशन रिजर्व फंड से, इसे हम इस फंड से रिजर्व मैनेज नहीं कर सकते। इसके लिए हमें क्या करवाना पड़ता है? हमारे फिक्स्ड असेट का इंश्योरेंस। समझ में आ गया? डिफरेंस आए तो एग्जाम में लिख कर आ सकते हो। आगे बात आती है स्टॉक्स क्या होते हैं, फ्लोस क्या होते हैं। देखो अगर आप किसी भी चीज को मेजर कर सकते हो at a point of time तो उसे हम बोलते हैं स्टॉक। मैं मेजर कर सकती हूँ कि at a point of time मेरे बैंक अकाउंट में कितना पैसा है, मेरे पास में कितनी धन है, कितनी जायदाद है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टॉक बोलते हैं। हम लोग मेजर कर सकते हैं कि at a point of time हमारी कंट्री की पॉपुलेशन कितनी है, ये क्या है, स्टॉक है। At a point of time अगर आप किसी चीज को मेजर कर सकते हो तो वो स्टॉक है। लेकिन अगर आप किसी चीज को at a point of time measure नहीं कर सकते, over a period of time measure करते हो, उसे हम फ्लो बोलते हैं। जैसे मेरी मंथली इनकम कितनी है तो मैं बोलूंगी फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ, मैंने आगे पर मंथ वाली चीज लगा दी। मेरा एनुअल पैकेज कितना है, मैंने बोला ट्वेंटी लाख पर ईयर, पर चीज लग रही है। तो अगर हम किसी चीज को over a period of time measure करते हैं, यानी कि ये पर वर्ड लग जाता है, उसे हम बोलते हैं फ्लो कॉन्सेप्ट। समझ में आया? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल साल भर के लिए निकलता है। कैपिटल फॉर्मेशन कितना हुआ, तो ये भी हम देखते हैं कि एक साल के अंदर कितना कैपिटल फॉर्मेशन हुआ, एक साल के अंदर कितनी इन्वेस्टमेंट हुई, मेरी इनकम कितनी है पर मंथ, पर वीक या फिर पर ईयर, क्या है, फ्लो कॉन्सेप्ट है। समझ में आया? डिफरेंस क्या है? स्टॉक को हम मेजर करते हैं at a point of time, flow को हम मेजर करते हैं over a period of time, पर चीज लग जाती है। स्टॉक जो होता है वो फ्लो पर अपना इंपैक्ट डालता है। अगर हमारे पास में कैपिटल का स्टॉक ज्यादा है, मशीनों का स्टॉक ज्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है ज्यादा से ज्यादा गुड्स और सर्विसेज का फ्लो होगा, हम ज्यादा से ज्यादा गुड्स और सर्विसेज बना सकते हैं। फ्लो भी स्टॉक पर इंपैक्ट डालता है। अगर हमारी इनकम ज्यादा होगी, पर मंथ इनकम हमारी ज्यादा होगी, तो ऑब्वियस सी बात है हमारा वेल्थ का जो स्टॉक है वो इंक्रीज होगा, हमारी धन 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 जायदाद पूंजी इंक्रीज होगी। स्टॉक टाइम डायमेंशनल नहीं है, यहाँ पर पर का यूज नहीं होता। फ्लो टाइम डायमेंशनल है, हम हर चीज को per hour, per month, per year के हिसाब से बताते हैं। बाथ टब में जो पानी है that is stock, लेकिन जो नल से पानी फ्लो हो रहा है वो क्या है, फ्लो कॉन्सेप्ट है। समझ में आ गया? फिर बात आती है, देखो किसी भी इकोनॉमी में चार तरह के सेक्टर्स होते हैं। एक होता है हाउस होल्ड सेक्टर, एक होता है प्रोड्यूसर सेक्टर, एक होता है गवर्नमेंट सेक्टर, एक होता है the external sector. Household sector मतलब आप, मैं, हम सब लोग जो क्या करते हैं, गुड्स और सर्विसेज का कंजम्पशन करते हैं ताकि हमारी वांट सेटिस्फाई हो सके। प्रोड्यूसर क्या करता है, गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करता है। अब एक चीज याद रखना, प्रोड्यूसर को प्रोडक्शन करने के लिए चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट होती है। लैंड, एक होता है लेबर, एक होता है कैपिटल और दूसरा होता है एंटरप्रेन्योरशिप। प्रोड्यूसर के पास में ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहाँ से आते हैं, हाउस होल्ड सेक्टर से आते हैं। तो हम बोलते हैं हाउस होल्ड सेक्टर कौन होता है, owners of factors of production होते हैं। हम लोगों के यहाँ से ही कुछ लोग हैं जो एज अ लेबर प्रोड्यूसर के पास में काम कर रहे हैं, हम लोग ही हमारा लैंड उन्हें रेंट पर देते हैं, हम लोग ही प्रोड्यूसर के पास में बिजनेस में कैपिटल लगाते हैं, अपनी एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स देते हैं। तो प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करता है, उसे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट होती है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन उसे कहाँ से मिलते हैं, हाउस होल्ड सेक्टर से। We are the owners of factors of production. Government क्या है, गवर्नमेंट एक वेलफेयर एजेंसी का काम करती है, हमें अलग अलग तरह की सर्विसेज देती है। एक्सटर्नल सेक्टर यानी कि रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, जिन्हें हम बहुत सारी चीजें एक्सपोर्ट करते हैं और जिनसे हम बहुत सारी चीजें इंपोर्ट करते हैं। अब देखो जो इकोनॉमी के ये चारों सेक्टर्स हैं, ये चारों सेक्टर्स एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, इसी को हम बोलते हैं inter sectoral dependence. Household sector producer sector पर डिपेंडेंट है किस चीज के लिए, गुड्स और सर्विसेज के लिए। प्रोड्यूसर सेक्टर भी हाउस होल्ड सेक्टर पर डिपेंडेंट है। प्रोड्यूसर सेक्टर को फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहां से मिलते हैं, हाउस होल्ड सेक्टर से। सरकार हम लोगों पर डिपेंडेंट है हाउस होल्ड सेक्टर और प्रोड्यूसर सेक्टर पर, क्योंकि हम सरकार को क्या देते हैं, टैक्स देते हैं, और हम लोग प्रोड्यूसर्स भी और हाउस होल्ड सेक्टर भी सरकार पर डिपेंडेंट है अलग अलग तरह की एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए, कंट्री में लॉ ऑर्डर और डिफेंस मेंटेन करने के लिए हम लोग किस पर डिपेंडेंट हैं? गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट हैं। और इसी इंटरसेक्टोरल डिपेंडेंस की वजह से जन्म होता है इंटरसेक्टोरल फ्लोज का। किसका जन्म होता है? इंटरसेक्टोरल फ्लोज। इंपॉर्टेंट बात है, एक होता है रियल फ्लोज, एक होता है मनी फ्लोज। देखो जब भी कंट्री के अंदर गुड्स और सर्विसेज का फ्लो होता है, गुड्स और सर्विसेज का फ्लो होता है, उसे हम बोलते हैं रियल फ्लोज। क्या बोलते हैं? Real flows. वहीं जब कंट्री के अंदर पैसे का फ्लो होता है उसे हम लोग बोल देते हैं मनी फ्लोज। याद रहेगा, गुड्स और सर्विसेज के फ्लो को हम बोलते हैं रियल फ्लो और पैसे के फ्लो को हम लोग क्या बोल देते हैं? Money flow. अब ध्यान से समझना, यहाँ पर ये क्या है हमारे पास में? हाउस होल्ड सेक्टर है। ये क्या है हमारे पास में? हाउस होल्ड सेक्टर है, आप मैं हम सब लोग। और ये क्या है हमारे पास में? प्रोड्यूसर सेक्टर है, यानी कि फर्म वगैरह है। प्रोड्यूसर सेक्टर प्रोडक्शन करता है, गुड्स और सर्विसेज बनाता है और बना के किसको बेचता है? हाउस होल्ड सेक्टर को बेचता है। तो गुड्स और सर्विसेज का फ्लो हो रहा है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे? रियल फ्लो बोलेंगे। और बदले में हाउस होल्ड सेक्टर क्या करता है? पेमेंट करता है, पैसे का फ्लो हो रहा है, इसे हम लोग क्या बोल देंगे? मनी फ्लो बोल देंगे। समझ में आ गया? सेम ऐसे ही प्रोड्यूसर सेक्टर को प्रोडक्शन करने के लिए क्या चाहिए? चार फैक्टर सर्विसेज चाहिए, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप की। ये फैक्टर सर्विसेज उसे कहां से मिलती हैं? हाउस होल्ड सेक्टर से मिलती हैं। तो ये हो गया रियल फ्लोज। और बदले में प्रोड्यूसर सेक्टर भी तो पेमेंट करता है, लेबर को सैलरी वेजेस देता है, लैंड के बदले रेंट देता है, जिन्होंने कैपिटल लगाई है उन्हें इंटरेस्ट देता है, एंटरप्रेन्योर को उसके हिस्से का प्रॉफिट देता है। तो ये पैसे का फ्लो है, इसे हम लोग बोल देते हैं मनी फ्लोज। वही लिखा है रियल फ्लोज के अंदर क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ गुड्स और सर्विसेज का फ्लो होता है। हाउस होल्ड सेक्टर है और ये है producer sector. Producer sector goods और सर्विसेज बना के किसे बेचता है? हाउस होल्ड सेक्टर को बेचता है। गुड्स और सर्विसेज का फ्लो हो रहा है, रियल फ्लो के अंदर आएगा। हाउस होल्ड सेक्टर भी अपनी फैक्टर सर्विसेज देता है लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप की, किसे? प्रोड्यूसर सेक्टर को। ये भी रियल फ्लोज के अंदर है। उसके बदले में क्या होता है? मनी फ्लो होता है। हाउस होल्ड सेक्टर ने गुड्स और सर्विसेज खरीदे हैं तो हाउस होल्ड सेक्टर क्या करेगा? खर्चा करेगा गुड्स और सर्विसेज पर। ये क्या है? मनी फ्लो है। Producer sector factor services use कर रहा है तो वो उन सब चीजों के बदले क्या करेगा? पेमेंट करेगा, जिसे हम बोलते हैं payment for factor services, that is money flows. Clear है? आगे वही दे रखा है, इसे एक बार देख लेना कि हाउस होल्ड सेक्टर क्या ले रहा है, गुड्स और सर्विसेज ले रहा है, बदले में पेमेंट कर रहा है। प्रोड्यूसर सेक्टर यानी कि फर्म्स क्या ले रही हैं, फैक्टर सर्विसेज ले रही हैं, उसके बदले में वो क्या कर रही हैं, पेमेंट कर रही हैं। लास्ट टॉपिक आता है, लास्ट नहीं एक छोटा सा डिफरेंस है। सबसे पहले रियल फ्लोज और मनी फ्लोज दोनों में क्या डिफरेंस है। देखो रियल फ्लोज में किसका फ्लो हो रहा है, गुड्स और सर्विसेज का फ्लो हो रहा है। मनी फ्लोज में किसका फ्लो हो रहा है, मनी फ्लोज में फ्लो हो रहा है सिर्फ और सिर्फ पैसे का। रियल फ्लोज के अंदर क्या है, फिजिकल आउटपुट या फिर सर्विसेज का फ्लो हो रहा है, और यहाँ पर सिर्फ क्या हो रहे हैं, मॉनेटरी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं। रियल फ्लोज की वजह से कहीं ना कहीं कंट्री के अंदर ज्यादा से ज्यादा लेवल ऑफ आउटपुट इंक्रीज होता है, प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा होता है क्योंकि गुड्स और सर्विसेज का फ्लो है। लेकिन मनी फ्लो की वजह से जरूरी नहीं है हमेशा कंट्री के अंदर लेवल ऑफ आउटपुट इंक्रीज हो।
यहाँ पर लेवल ऑफ आउटपुट इंक्रीज क्यों हो रहा है? क्योंकि house hold sector producer sector को क्या दे रहा है? फैक्टर सर्विसेज दे रहा है। फैक्टर सर्विसेज किसके अंदर आती हैं? रियल फ्लोज के अंदर आती हैं। जब तक फैक्टर सर्विसेज नहीं होंगी तब तक कोई भी आउटपुट जनरेट नहीं हो सकता। लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप जरूरी है ना, समझ में आया? तो इसकी वजह से लेवल ऑफ आउटपुट इंक्रीज होता है, इसकी वजह से जरूरी नहीं है हमारा लेवल ऑफ आउटपुट इंक्रीज हो। समझ में आया? फिर आता है लास्ट टॉपिक हमारा सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। देखो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या है? एक अनएंडिंग फ्लो है, यानी कि तीन तरह की एक्टिविटीज हैं जो हमेशा होती ही रहती हैं। जैसे सबसे पहले क्या होता है? गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है। प्रोड्यूसर ने गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन करा, किसकी हेल्प से? चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की हेल्प से, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। फिर उसके पास में क्या होती है? इनकम जनरेट होती है, प्रोडक्शन करा तो अब वो इस इनकम को क्या करेगा? डिस्ट्रीब्यूट करेगा। कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेगा? लैंड को दे देगा रेंट, लेबर को क्या दे देता है? सैलरी और वेजेस दे देता है। जिन लोगों ने बिजनेस में कैपिटल लगाई थी उन्हें कैपिटल के बदले इंटरेस्ट मिल जाता है और एंटरप्रेन्योर को मिल जाता है अपने हिस्से का प्रॉफिट। सबके पास में पैसा आ गया, सबके पास में पैसा आया है तो लोग अपनी इनकम को क्या करेंगे? खर्च करेंगे, एक्सपेंडिचर होगा यानी कि डिस्पोजिशन होगा। अगेन लोग पैसा खर्च करेंगे यानी कि लोग गुड्स और सर्विसेज की डिमांड कर रहे हैं, अगेन प्रोडक्शन होगा, अगेन इनकम जनरेट होगी, अगेन इनकम खर्च होगी। तो ये एक अनएंडिंग फ्लो है जिसमें तीन चीजें हो रही है, प्रोडक्शन, फिर इनकम जनरेशन और लास्ट में क्या हो रहा है? एक्सपेंडिचर। इस तरह से इकोनॉमी में हमेशा चलता ही रहता है, इसे हम लोग बोल देते हैं सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। सबसे समझ में आया? सबसे पहले क्या हुआ? प्रोडक्शन हुआ यानी कि वैल्यू एडिशन हुआ। प्रोडक्शन कैसे होता है? चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की हेल्प से होता है। ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन प्रोड्यूसर को कहां से मिलते हैं? हाउस होल्ड सेक्टर से मिलते हैं। उसके बाद में इनकम जनरेट हुई, ये इनकम किसके पास में जाएगी? हाउस होल्ड सेक्टर के पास में जाएगी। लैंड को मिलेगा रेंट, लेबर को मिलेगी सैलरी और वेजेस, कैपिटल को मिलेगा इंटरेस्ट और एंटरप्रेन्योर को मिल जाएगा उसके हिस्से का प्रॉफिट। इनकम जनरेट हो गई। अब लोग क्या करते हैं? अपनी इनकम को खर्च करते हैं अलग अलग गुड्स और सर्विसेज पर, यानी कि डिस्पोजिशन। तो production is equal to income generation is equal to expenditure, इसी को हम बोलते हैं ट्रिपल आइडेंटिटी। समझ में आ गया? ये छोटा सा है circular flow model in two sector economy. हम ये मान के चलते हैं कि हमारे देश में दो ही सेक्टर्स हैं, एक है हाउस होल्ड सेक्टर, आप में हम सब लोग, और एक है प्रोड्यूसर सेक्टर। हम ये मान के चलते हैं कि गवर्नमेंट सेक्टर भी एग्जिस्ट नहीं करता पढ़ने के लिए हमारे class 12 के कोर्स के अकॉर्डिंग, और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड यानी कि फॉरेन सेक्टर भी एग्जिस्ट नहीं करता। तो यहाँ पर क्या होता है, हाउस होल्ड सेक्टर को गुड्स और सर्विसेज कहाँ से मिलते हैं? प्रोड्यूसर सेक्टर से, रियल फ्लोज है। बदले में हाउस होल्ड सेक्टर पेमेंट करता है, यानी कि ये क्या है, मनी फ्लोज है। प्रोड्यूसर सेक्टर को गुड्स और सर्विसेज बनाने के लिए क्या चाहिए? फैक्टर सर्विसेज चाहिए, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप की कहाँ से आती है? हाउस होल्ड सेक्टर से। और बदले में वो क्या करता है? पेमेंट करता है, जिसे हम बोलते हैं फैक्टर पेमेंट। समझ में आ गया? लास्ट है बस अजम्पशंस क्या है, हम लोग ये मान के चलते हैं कि हम इकोनॉमी में दो ही सेक्टर्स एग्जिस्ट करते हैं, हाउस होल्ड और प्रोड्यूसर सेक्टर। हम ये मान के चलते हैं हाउस होल्ड सेक्टर अपनी एंटायर इनकम को खर्च कर देता है, कंट्री में किसी भी तरह की कोई सेविंग्स नहीं है, क्लोज्ड इकोनॉमी है, यानी कि ना हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं ना हम इंपोर्ट कर रहे हैं, कोई एक्सटर्नल सेक्टर एग्जिस्ट नहीं करता, कोई गवर्नमेंट सेक्टर एग्जिस्ट नहीं करता।
और सिग्निफिकेंस क्या है इसकी, ये जो हम लोगों ने पढ़ा है ना circular flow model in two sector economy, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इससे हमें नेशनल इनकम का पता चलता है। ये जो फैक्टर इनकम होती है ना, जो हम लोगों ने यहाँ पर देखा था factor payment, land, labour, capital, entrepreneurship को जितना भी पे करा जा रहा है, उन चारों चीजों को हम प्लस कर देते हैं तो हमें क्या मिलती है, फैक्टर पेमेंट मिलती है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नेशनल इनकम बोलते हैं। तो नेशनल इनकम का पता चल जाता है और इसी से हमें पता चलता है इंटरसेक्टोरल इंटरडिपेंडेंस का भी, कि कैसे इकोनॉमी का एक सेक्टर दूसरे सेक्टर पर डिपेंडेंट है। समझ में आ गया। इसी के साथ में हम लोगों ने चैप्टर नंबर 2 भी कंप्लीट कर लिया। थोड़ा सा लेंदी चैप्टर था तो हो सकता है टाइम थोड़ा सा ज्यादा लगा हो, तो यहाँ तक का अच्छे से पढ़ लेना। कल की क्लास में हम लोग करेंगे हमारा chapter number 3 national income and related aggregates. Lecture कैसा लगा मुझे कमेंट्स के अंदर बताना, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना। I will see you tomorrow, bye bye.